हलो स्टुडेंट्स स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल जेन्वी जीनियस पे आज हम डिसकस करेंगे केमेस्ट्री 2019 का जो मैंने गेस पेपर दिया था उसमें से कितने कुष्टन्स एक्जामनेशन में आये स्टुडेंट्स सबसे इंपॉर्टेंट बात जो वीडियो से रिलेटेड है वो वीडियो की अवाज होती है अगर आपने मेरा जो गेस पेपर वाला वीडियो देखा है तो उसमें अगर आपने मेरी बातें बहुत ध्याल से सुनी है तो जितने भी क्युष्टन्स आई थे वो कही न कहीं जो मैंने बताए है उनसे रिलेटेड या वही एक्जामनेशन में आपको मिले है क्युष्टन पेपर में कभी भी exact क्युष्टन आपको वैसा नहीं मिल जाएगा कोई भी भगवान नहीं है जो आपको बिल्कुल exact question जो है question number लिख दे और question बता दे और वो question आपको मिल जाए पर अगर आपने मेरा वीडियो बिल्कुल properly watch किया है तो 80-100% जो question से वो match किये है तो हम chemistry paper को उसकी analysis करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कौन से questions हैं जो guess paper से exactly match कर रहा है या बहुत हद तक जो है match कर रहा है Students, question number 1 से start करते हैं Question number 1 के first part में हमसे कहा गया है an electrolyte which completely dissociates into iron कौन सा electrolyte है जो ions में completely dissociate होगा Students, इसका answer नच था मैंने आपको वीडियो में ये बिल्कुल clearly कहा था कोई भी simple चीज छोड़के मत जाईएगा Simple articles पे ही आपको concentrate करना था अगर आपको acid, base और salt की सिर्फ definition भर याद होगी तो आप ये बहुती easily बता सकते हैं acid, base जो होते थे base में naoach होता था वो completely dissociate होता था जो covalent compound है alcohol, carbonic acid और sucrose वो आपके dissociate completely नहीं हो पाएंगे Students, first part बहुती simple आया था second part में आपसे कहा गया था most electro negative element कौँन है? magnesium, chlorine, aluminium और sulfur में से तो students, first और second question में मैंने इस बात का जिक्र किया है कि electro negativity, ionization potential और एक और term मैंने यूज किया था atomic size इनकी order की study आप करिएगा ascending, descending order पढ़िएगा definitions पढ़िएगा तो ये B part जो आपका chlorine आपको mark करना था, question 1, 2 से बिल्कुल clearly related था third part में alloy alloy, जिसने पढ़ा है वो alloy अराम से लिख पाया होगा कि aluminium in alloy durumin, जो है, वो क्यों use होता है तो aluminium, जो है, वो lightness provide करता है, इसका भी मैंने question कहा था आप से कि alloy का question exam में आपको मिलेगा fourth question, drying agent SCL के लिए कौन सा use होता है तो students, अगर आपने मेरी बात ध्यान से सुनी होगी, तो ये question similar था, question number 17 के जो guest paper में है जब मैं 17th question guest paper में बता रहा था, तो उस वक्त मैंने आपको ये चीज़ बताई थी, कि acid के साथ हम वो drying agent लेंगे, जो उसके साथ react ना करे, तो SCL अगर है, तो SCL को dry करने के लिए S2 as a 4E आप ले सकते हैं, being an acid ये SCL जे react नहीं करेगा 5th question, students, again बहुत simple question पूछा गया है greenhouse gas कौन सी है, तो methane gas जो है, वो greenhouse gas है students second question में, first part जो ethanol से ethene का conversion है ये 49 का first part मैंने आपको जो predict किया था वही आया है, question number 49 का first part आप देखेंगे, तो यही exact question आपको मिलेगा, मैंने कहा था ये वाला reaction आएगा second part में, sodium chloride concentrated sulfuric acid से जो reaction करेगा ये question number 44 है तो third part, ammonia excess chlorine के साथ react कर रहा है, ये question number 35 है जो gas paper है, उसका question number 35 है, students alkane substitution reaction देते हैं, substitution reaction ये question number 47 से related है, और fifth part most metallic element पूछा गया है ये activity series के through भी आप बता सकते थे, और वैसे भी ये question काफी simple था, sodium, magnesium, ammonium में कौन metallic जादा है, वो आप easily बता सकते हैं कि sodium students, इसके C part में ये सारे ही जो reactions आए थे ये काफी simple आ गये थे, आपको कुछ नहीं करना है इसका Na और SO4 आप साथ collect करेंगे, water बनेगा, zinc sulfate और S2S बनेगा, ammonium sulfate और iron hydroxide बनेगा, ये questions आप easily कर सकते थे, ये question simple थे और 13, 43, 44 से related थे जो 5th part था, ये similar था 47, 49 second part के students, D part में sulfur और HNO3 का relation दिया गया है, 37 का 3rd part आप देखेंगे अगर तो phosphorus और HNO3 का मैंने predict किया था उसी से मिलता जुलता question आपको मिला है, copper oxide, ammonia का reaction, ये question 34 से बिल्कुल similar आया है electrolysis of copper sulfate using copper electrolyte मैंने कहा था question number 22, yes paper का exact ये question है students, 4th part जो है, zinc SCL का reaction, ये बहुत simple आया है तो 39th के similar ये वाला reaction था, मैंने कहा था जितने भी nitrates है, उनको heat करना आपको बहुत अच्छे से उनके reactions तयार करना है, तो ये question number 39 के similar था, students इसके बाद E part आपका 21st और 2nd part के similar था मैंने आपको mole concept का कहा था कि atoms और weight इनसे related question आयागा, moles पूछे जाएंगे ये भी question आपको examination में मिल गया molecular, empirical formula अगर आपने वीडियो की सिर्फ starting के 5 minute देखे होंगे, तो ये question आपने कर लिया होगा, mole concept का empirical formula, molecular formula का जो मेरा वीडियो है, उसके starting के 5 minute आपको ये answer दिला देते students, organic में मैंने कहा था, 4 carbon items से उपर आपसे नहीं पूछा जाएगा, आप simple names study करिए, और देखे prop 1,9 आपसे पूछा गया है इतनायल आपसे पूछा गया है, और जो acid lean में क्या खास बात है, triple bond ये भी एक simple question आपसे examination में पूछा गया है, third part में इतेन पूछा गया है students, इसके बाद fourth part में, फिर two carbon acid वाला carbon, two carbon वाला acid, acetic acid आपसे पूछा गया है, तो G का first part, G का first part again बहुत ही simple था, empirical formula आपको answer देना था, second part, acid की definition, electronegativity की definition, calcination, अगर ये सब आपने पढ़ा था, definition खाली पड़ी थी, तो ये answer कर लेते, electronegativity first, second का part थी, ये मैंने आपको starting में definition, calculation, बातों बातों में पढ़ाई भी थी, guess paper में, calcination भी मैंने कहा था, similar है, question number 26 के, non-polar covalent bond पुछा गया है, ये भी simple question आया था, ascending descending order मैंने आपसे कहा था, कि questions में आएगा, ascending descending order भी पूछा गया है, ये activity series से आप बता सकते हैं, तो question number 24 के similar था ये, activity series अगर आपने पढ़ी होगी, electronegativity का order पढ़ा होगा, तो आप ये easily कर सकते थे, question number 1, 2 में electronegativity के order के लिए भी मैंने आपसे कहा था, पढ़ना है, simple articles आपको पढ़ने थे, covalent, electrovalent और i-nick, तो उनके simple example आपसे पूछे गया हैं, यहाँ पे, question number 2 में, अगर आपने simple examples की study करी होगी, तो इनके electron rod structure आपने बना ली होगे, students, ये question देखिए, बिल्कुल exact, वही आया है, जो मैंने आपसे कहा था, similar है, ये question number 13 के, 13 में मैंने कहा था, pH 7 से ज़्यादा होगा, तो basic, कम होगा, तो acidic, और 7 होगा, तो neutral, और वही question examination में आपको मिल गया, ये question number 13 के similar था, student C part, simple आया है काफी, इसमें periodic table था, periodic table आपको बना हुआ दिया गया था, उससे related answer थे, तो ये questions आपने कर लियोंगे, अगर आपने खाली periodic table देखा भर है, periodic table देख के जो गया होगा, वो भी इन questions को कर पाएगा, और third part में आपसे पूछा गया था, कौन non metallic element है, जिसकी valency 2 होती है, इस अब आपने बता लिया होगा, student third question जो आया है, strong electrolyte, non electrolyte, इन सबकी definition खाली अगर आपने पढ़ी हैं, तो third question आपने answer कर लिया होगा, उसके बाद, B part पे आते हैं, students, यह reaction हलके से अलग आये हैं, पर simple थे, iron sulfate का reaction भी simple था, यह जो second reaction आया है, यह question number 13 के similar है, question number 13 में जो guess paper का है, उससे similar है, students, जो C part आया आपका, precipitation reactions मैंने आपसे कहा था, study करना, precipitation reactions अगर आपने study कर रहोंगे, तो आपने यह question भी कर लिया होगा, C का fourth part, Fe, Cl3, iron 3 chloride का reaction मैंने आपको दिया था, question number 16 के यह similar था, student, fourth question, जो है, fourth का first part, 37th question के similar था, मैंने sulfur की जी के phosphorus दिया था, और यह exact reaction आया है, यह 19th question में जो equations दी हैं, 18, 19th में उनमें यह question आपको मिल जाएगी, यह question भी simple आये थे, अगर आपने preparation पढ़े होंगे, तो कर लिया होंगे, question number 5, 27th question के similar था, मैंने आपसे कहा था, chemical formula पूछा जाएगा, chemical name दिया जाएगा, और वैसे ही question जो है, आपको यह मिला है, और cryolight पे focus भी मैंने किया था, मैंने आपको बातों ही बातों में बताया था, conductivity बढ़ाने के काम आता है, loss of radiation को prevent करने के लिए, हम coke sprinkle करते हैं, तो similar to 27th question था, students, LOI से related question आपको मिलता है, तो C part आपका LOI से related था, और 6th का A part, question number 33 के similar था, अगर आपने तीनों प्रॉसेस, हेबर, कॉंटेक्ट और उस वाल्ट पढ़े होंगे, तो 33 का इसली आंसर कर लिया होगा, second, third part भी easy थे, यह question 20 और 21 में, mole concept का वीडियो अगर आपने मेरा देखा होगा, तो यह question आपने बहुती इसली कर लिया होगा, chemical equation से related, 7th question का first part, question number 27 से related था, alumina की electrolytic reduction करते हैं, तो कौन सी gas evolve होती है, और यह 49th के second part से related था, इथीन का hydrogenation, और जो third part था, वो 34th question था, ammonia का reaction अगर हम copper oxide के साथ कराते हैं, तो कौन सी gas निकलती है, B part, question number 31 से similar था, magnesium nitride का reaction, और ammonia से NH4Cl, student यह 7th question के similar था, मैंने कहा था, दो gases react करती हैं, और एक solid बनाती हैं, तो यह ammonia SCL का NH4Cl reaction था, यह B part आप कर लेते हैं, अगर आपने यह questions करे होते, C part में process से related questions आपको दिये गया हैं, और मैंने questions आप से कहे था, कि 33 में तीनो प्रोसेस आपको अच्छे से करके जाने हैं, students, इसी के C part में, यह एक question रह गया है, empirical molecular formula वाला, यह question number 20 के similar था, अगर आपने empirical molecular formula study करा है, जैसे questions मैंने आपको दिये थे, तो यह question भी आपने कर लिया होगा, इस तरीके से आपने देखा, कि जितने भी questions मैंने आपको बताए हैं, वो ज़्यादतर सारे questions आए हैं, उनका form हलका सा change हो सकता है, पर questions आपको examination में मिलेंगे, तो आप हमारे channel को trust कर सकते हैं, और आगे भी आपको जो भी हमारी तरफ से information दी जाएगी, वो 100% बिल्कुल proper होगी, जन्यून होगी, पर अगेन वही बार, कागज के टुकडों पे मत जाएए, आप ये ना सोचिए कि हमको ये PDF form में मिल जाएगा, जैसे एक दो students का comment आता है, कि PDF form में दे दीजे, आप इनको रट के examination में अच्छे marks score नहीं कर सकते,